नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज से लेकर अगले तीन दिनों तक में मेष राशि वाले जातकों का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और किन किन चीज़ों से आपको लाभ मिलने वाले हैं और किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि रोज़ाना राशिफल आपको समय समय पर मिल सके। घर, परिवार तथा व्यवसाय में उचित समाज बना रहेंगे। भावनात्मक रूप से खुद को मजबूत महसूस करेंगे और कुछ समय से बागवानी करने तथा प्रकृति के निकट में व्यतीत करें। इससे आपको नई ऊर्जा अनुभूति भी होंगी। परंतु कभी-कभी किसी बात पर जिद आ जाने से आप अपने लिए भी रुकावटें पैदा कर देंगे, इसलिए स्वभाव में थोड़ा ललचीलापन बना के रखना जरूरी होंगे। किसी परेशानी से नज़दीकी मित्र के साथ में विचार विमर्श करना आपकी समस्याओं का भी हल निकाल सकते हैं। आपके अगर कोई नया काम शुरू किया है तो अभी रुकावटें भी बनी रहेंगी, परंतु हिम्मत ना हारे, जल्द ही परिस्थितियां अनुकूल हो जाएंगी। पारिवारिक सदस्यों की सलाह और आपको उचित रास्ता भी सु, सु, सुझा सकते हैं। घर का माहौल खुशनुमा बनाए रखने में आपका पूर्ण सहयोग रहेंगे। प्रेम संबंधों में नज़दीकी बनी रहेंगी, स्वास्थ्य ठीक रहेंगे। सिर्फ वातावरण की वजह से एलर्जी जैसी दिक्कतें भी रहने की भी संभावनाएं रहने वाली हैं। और मेष राशि वाले जातकों के लिए भी आप अपने और आपको ऊर्जावान महसूस करेंगे। सितारे कहते हैं कि अगले तीन दिनों तक आपको परिवार या संपर्क की किसी बुजुर्ग की सहायता भी करनी होगी। गृहस्थ गृहस्थ राज जीवन में जीवन के साथ ही और कुछ अच्छी बात बताएंगे। एक तरफा और प्यार आपको निराश भी कर सकते हैं। आप आर्थिक मामलों में समझदारी रखने होंगे। बिजनेस संबंधी मामलों में निवेश करना अच्छा रहेंगे। आपके कामकाज को नई दिशा मिलने की संभावनाएं बन रही हैं। कार्य क्षेत्र में केवल कहीं भी करें जो आपको सही लगे। बच्चों को सेहत बदलते वातावरण की वजह से खराब भी हो सकते हैं और सावधान रहें। परिवार के साथ में नई कार में घूमने भी जा सकते हैं। इससे आज के दिन आपके लिए बहुत ही बेहतर रहने वाले हैं। अगले तीन दिनों तक आपके वैवाहिक जीवन में आपके लिए कुछ अच्छे परिवर्तन लेकर आएंगे, लेकिन पारिवारिक कलह फिर से सिर पर उठा सकती हैं, जिसके कारण आप परेशान रहेंगे। यदि ऐसा हो सके तो आपको इसमें से दोनों पक्षों में सुनकर ही किसी निर्णय को लेना ही बेहतर होंगे।
और आपके घर में अतिथि आगमन भी हो सकते हैं, जिसके आपका कुछ धन के लिए व्यय होंगे। आप अपने ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति को यदि आपको धन उधार देंगे तो वह वापसी रिश्तों में वाद विवाद कभी करा सकते हैं। यदि आपको कोई स्वास्थ्य समस्या है तो आप उसे योग ध्यान के द्वारा समाप्त भी कर पाने में सक्षम होने वाले हैं। मेष राशि वाले जातकों के लिए भी आपको कुछ कठिन परिस्थितियों के लिए भी सामना करना पड़ सकते हैं, किंतु आप अपने बौद्धिकता और विश्लेषणात्मक और शक्तियों के लिए साथ में सभी का समाधान करने में भी सक्षम होंगे। आपके घर में परिवार को आपके साथ ध्यान की ओर से आवश्यकता होंगी, किंतु आपको अपने करियर पर भी ध्यान देने की आवश्यकता होगी। महिलाओं के भी अधिक कठिनाई सामना करना पड़ेंगे, क्योंकि वे पारिवारिक करियर के लिए बीच में हंस फंसी होती हैं। आपके जीवन शैली में सुधार लाने हेतु चल रही आपकी कोशिश के आपके परिवार के सदस्य आपको मदद करने वाले हैं। आपका अपना जीवन अधिक सुरक्षित करने का प्रयास में आपको मार्गदर्शन भी करने वाले हैं। आपके अपने परिवार के साथ में छोटी सी यात्रा की योजना भी बनाई है, वह बहुत ही आनंदमय और रोमांचक भी।